हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Welcome है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम उस अपडेट की बात करने वाले हैं जिसका सभी को बेसब्री से इंतजार था। दोस्तों फाइनली यहाँ पे एसएससी स्टेनोग्राफर की पोस्ट यहाँ पे अपडेट अनाउंस हो चुकी है। अब यहाँ पे जो है ट्वेल्थ पास एलिजिबल है और फ्रेशर्स भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पे क्या पोस्ट रहेगी, इसमें कितनी वैकेंसी रहेगी, यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एज लिमिट का क्राइटेरिया क्या फॉलो होगा, सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा, exam pattern, exam content, exam centres क्या रहेंगे, सैलरी कितनी मिल जाएगी और इसमें अप्लाई कैसे करना है, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, बीच में से स्किप मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एसएससी ने अनाउंस कर दी है स्टेनो की पोस्ट के लिए अपडेट यहाँ पे ग्रेड सी और डी के लिए। यहाँ पे फर्स्ट बात करेंगे इसकी जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं उसके बारे में। तो इसकी ऑनलाइन जो डेट है एप्लीकेशन की स्टार्ट डेट वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है 26 जुलाई से, और इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट जो है और यहाँ पे इसकी रिसीट और ऑनलाइन एप्लीकेशन की भी डेट यहाँ पे 17 अगस्त 2024 रहने वाली है। मेकिंग ऑनलाइन फी पेमेंट की डेट यहाँ पे 18 अगस्त रहेगी और यहाँ पे window for application form correction and online payment of correction charges की डेट भी यहाँ पे आपको प्रोवाइड की है 27 एंड 28 अगस्त को। आप इसमें जो आपकी एप्लीकेशन जो फॉर्म होगा इसमें किसी भी तरह की कोई करेक्शन है तो आप उसमें भी चेंज कर सकते हो। सीबीटी जो आपका इसमें सीबी रहेगा उसकी शेड्यूल डेट यहाँ पे अक्टूबर नवंबर रहेगी और यहाँ पे आपको एक टोल फ्री नंबर दे रखा है जो कि अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी क्वायरी आती है अगर इस अपडेट के रिगार्डिंग तो आप इस पर कॉल करके अपनी क्वायरी को सॉल्व कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे इसमें और भी चीज़ों के बारे में, जैसे कि यहाँ पे वैकेंसी कितनी है तो 2006 वैकेंसीज यहाँ पे अनाउंस की गई है। दोस्तों यहाँ पे बहुत ही बढ़िया वैकेंसी जो है वो एसएससी स्टेनो की तरफ से यहाँ पे अनाउंस की गई है। आगे यहाँ पे बात करेंगे इसमें नेशनलिटी और सिटीजन की जो कंडीशंस है वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। आप चाहो तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर यहाँ पे आप इसको जो है वो आराम से पढ़ सकते हो। यहाँ पे एज लिमिट की बात करें और उससे पहले दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे क्वालिफिकेशन के बारे में। तो जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे कहा था कि ट्वेल्थ पास अगर आपने कर रखा है तो आप यहाँ पे आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट की बात करें तो फर्स्ट अगस्त 2024 तक ये आपकी क्रूशियल डेट रहेगी। इस डेट तक आपकी एज ग्रेड सी की पोस्ट के लिए 18 टू 30 होनी चाहिए और यहाँ पे ग्रेड डी की पोस्ट के लिए आपकी एज जो है वो 18 से 27 हो, होनी चाहिए। अब यहाँ पे आपको की डेट्स भी प्रोवाइड की गई है, जैसे फर्स्ट अगस्त 2024 से लेके सेकेंड अगस्त 1994 तक, ओके, सॉरी फर्स्ट अगस्त 2024 आपकी क्रूशियल डेट है और सेकेंड अगस्त 1994 से लेके फर्स्ट अगस्त 2006 तक आपका बर्थ, डेट ऑफ बर्थ जो है वो होना चाहिए। सेम आपका ग्रेड डी के लिए यहाँ पे सेकेंड अगस्त 1997 से लेके और फर्स्ट अगस्त 2006 तक आपका यहाँ पे बॉर्न होना चाहिए, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो और अप्लाई कर सकते हो। अच्छा, इसमें यहाँ पे candidates born not before second August 1994 है, इसमें 1997 लिखा है लेकिन 1994 है। अब यहाँ पे इसमें रिलैक्सेशन भी आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि एस सी एस टी के लिए पाँच साल जो कि रहता है, ओबीसी के लिए तीन साल, पीडब्ल्यूबीडी अनरिजर्व के लिए दस साल, पीडब्ल्यूबीडी ओबीसी के लिए तेरह साल और पीडब्ल्यूबीडी एससी एसटी के लिए पंद्रह साल। और भी यहाँ पे आपको एक्स सर्विसमैन के लिए, डिफेंस पर्सनल डिसेबल्ड के लिए और भी बहुत सारे क्राइटेरिया और कंडीशंस वालों के लिए यहाँ पे आपको रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। तो आप इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से चेक कर सकते हो। अब यहाँ पे हाउ टू अप्लाई का सेक्शन इसमें बीच में दिया है, तो यहाँ पे आप इसके लिए S S C dot G O V dot in पे जाके आप इसकी फुल डिटेल्स ले सकते हो। और तो और इसी आपको इसी वेबसाइट पे जाके इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन जो अपनी सबमिट करनी होगी। पहले आपको यहाँ पे ओ टी आर यानी वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा, अगर आपने नहीं किया है तो यहाँ पे पूरे उसके स्टेप बाय स्टेप्स आपको इसके एनेक्सर थ्री और एनेक्सर फोर में आपको मिल जाएंगे। और तो और अगर आपने यहाँ पे पहले भी कभी रजिस्ट्रेशन किया है तो आपको अपने लॉगिन क्रेडेंशियल्स में लॉगिन क्रेडेंशियल से आप, आपको यहाँ पे लॉगिन करना है और फिर यहाँ पे बेसिक डिटेल्स फिल करके कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है और यहाँ पे जो फीस ऑफ पेमेंट है वो आपको पे करनी है और आपका यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। दोस्तों और चीज़ें हैं यहाँ पे, जैसे कि इसमें एप्लीकेशन फ़ीस की हम बात करें जो कि हंड्रेड रुपीज़ रहेगी। और अगर आप विमेन कैंडिडेट हो या फिर एस सी एस टी से बिलोंग करते हो, P W B D category से बिलोंग करते हो या फिर एक्स सर्विसमैन हो, तो यहाँ पे आपको कोई भी फीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। और इसके अलावा के लिए यहाँ पे आपकी जो एप्लीकेशन फ़ी रहेगी वो हंड्रेड रहेगी, यानी इसके अलावा जो कैटेगरी वाले हैं ओके, तो उनको यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ पी फ़ी पे करनी होगी, जो कि भीम यूपीआई, नेट बैंकिंग और by using Visa, Mastercard, Maestro और रुपे डेबिट कार्ड से आप कर सकते हो। तो इसकी डेट भी हमने यहाँ पे आपको बताई थी, जो आपको फर्स्ट स्लाइड में हमने आपको शेयर की थी। इसके अलावा इसमें Exam सेंटर्स की बहुत बड़ी लिस्ट है, तो आप इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से जाके इसकी Exam जो सेंटर्स क्या रहेंगे, इसमें यहाँ पे आपकी जो एड्रेस जो है वो रीजनल ऑफिसेस के क्या रहेंगे, कौन से रीजन, कौन से आपके यूटी से क्या क्या सेंटर्स रहेंगे, तो इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से आप यहाँ पे मालूम कर सकते हो। आगे बात करेंगे हम इसके स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन यानी Exam पैटर्न के बारे में। तो यहाँ पे आपका सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो यहाँ पे आपके तीन स्टेज होगी। फर्स्ट स्टेज में आपका सीबीई है, सेकंड स्टेज में आपका स्किल टेस्ट और थर्ड स्टेज में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। और फिर डायरेक्ट यहाँ पे आपको फाइनल सिलेक्शन आपका हो जाएगा। फर्स्ट स्टेज की बात करें टीयर वन की, जो कि सीबीई है, यहाँ पे आपके तीन Subjects रहेंगे, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग, General Awareness और English Language और Comprehension. ये फर्स्ट और सेकंड सब्जेक्ट के यहाँ पे 50-50 क्वेश्चंस होंगे और थर्ड सब्जेक्ट के यहाँ पे 100 क्वेश्चंस होंगे। ये सभी जो है वो वन वन मार्क के होंगे या फिर यानी यहाँ पे 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स के होंगे, सभी मल्टीपल चॉइस ओनली होंगे। ओके, द क्वेश्चंस जो है वो दोनों तरह के यहाँ पे पूछे जाएंगे, दोनों बाइलिंगुअल रहेंगे, यानी इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। अब यहाँ पे हर एक क्वेश्चन वन मार्क का रहेगा, लेकिन अगर आपका यहाँ पे क्वेश्चन हो जाता है गलत तो हर एक रॉन्ग आंसर के लिए यहाँ पे जो पेनल्टी है वो 0.25 मार्क्स आपके यहाँ पे डिडक्ट होंगे। इसके लिए आपको दोस्तों दो घंटे का यहाँ पे टाइम मिलेगा। आगे यहाँ पे और चीज़ों के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको पूरा डिटेल सिलेबस आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से मिल जाएगा कि सभी Subjects के अंदर जो है वो सिलेबस क्या रहेगा, तो उसके लिए भी आप इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेक कर सकते हो। अब दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पे इसकी Exam की रिक्वायरमेंट रहने वाली है, तो यहाँ पे अगर आप इसकी Exam को इजी करना चाहते हो तो All in One Notes में आप एनरोल कर सकते हो। इसमें आपको इन सभी Subjects के नोट्स आपको मिल जाएंगे और यहाँ पे ये आपको इस Exam में तो हेल्प करेगा ही, लेकिन आपको बाकी सब एग्जाम्स में भी हेल्प करेगा। तो इसकी लिंक आपको यहाँ पे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप इसमें डायरेक्ट एनरोल कर सकते हो। अभी इसमें Special Offer चल रहा है, लिमिटेड टाइम के लिए है, तो ऑफर ख़त्म होने से पहले पहले आप इसमें एनरोल कर देना। अब यहाँ पे इसके अलावा यहाँ पे आपको और भी चीज़ें मिल जाएंगी, जैसे कि Current Affairs और 5000 GK के क्वेश्चंस भी आपको इसमें मिल जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे ऑफर खत्म होने से पहले पहले इसमें एनरोल कर लेना। अब दोस्तों बात करें अगर इसकी सैलरी की कि यहाँ पे आपकी सैलरी कितनी मिल जाएगी, तो ग्रेड सी के लिए आपको यहाँ पे 51,000 के अराउंड मिल जाएगा और ग्रेड डी के लिए यहाँ पे आपको 36 के अराउंड यहाँ पे सैलरी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे आपको अलाउंसेस, पर्क, बेनिफिट्स भी यहाँ पे आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, तो आपको यहाँ पे सैलरी जो है वो बहुत ही अच्छी मिल जाने वाली है। अब यहाँ पे बात करते हैं स्टेज टू के लिए, तो जो कि स्किल टेस्ट रहेगा, तो जिसकी टेबल यहाँ पे आपको शो हो जाएगी कि स्टेन, स्टेनोग्राफर ग्रेड डी के लिए इंग्लिश वालों के लिए 50 मिनट्स का टाइम ड्यूरेशन रहेगा और यहाँ पे आपके 70 जो है वो पैरा 7.1, 7.2 और 7.3 वालों के लिए है। स्टेनोग्राफर ग्रेड डी वालों के लिए ही हिंदी के लिए यहाँ पे 65 मिनट्स हैं। स्टेनोग्राफर ग्रेड सी के लिए इंग्लिश वालों के लिए 40 मिनट्स और हिंदी वालों के लिए यहाँ पे 55 मिनट्स। ओके, हिंदी के लिए यहाँ पे 55 मिनट्स यहाँ पे आपको टाइम मिलेगा। अब इसके लिए डायरेक्ट आपका यहाँ पे जो होगा स्टेज थ्री वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और डायरेक्ट यहाँ पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पे वैकेंसी जो है वो 2006 है, बहुत ही अच्छी यहाँ पे वैकेंसी है, बहुत ही अच्छी यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है, तो आप लोग यहाँ पे टाइम पे रहते अप्लाई कर देना। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे और चीज़ जैसे कि यहाँ पे इसके साथ कुछ डॉक्यूमेंट्स होंगे जो कि आपको photo ID proof as a photo ID proof देने होंगे, उसकी लिस्ट भी यहाँ पे आपको शो हो रही होगी, तो इसकी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का यहाँ पे आपको सेक्शन दे रखा है कि क्या क्या रहेगा, तो वो आप इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से रेफर कर सकते हो। मोड ऑफ सिलेक्शन में जैसा कि यहाँ पे सीबी रहने वाला है, उसमें क्वालिफाइंग मार्क्स की अगर हम बात करें तो अनरिजर्व के लिए 30% है, ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 25% और ऑल अदर कैटेगरीज के लिए यहाँ पे 20% रहेगा। तो दोस्तों ये पूरी अपडेट की रिगार्डिंग हमने वीडियो बनाया था, यहाँ पे सब कुछ जो मेन मेन पॉइंट्स थे इसके कवर हो चुके हैं। आई होप कि यहाँ पे आपको सब कुछ चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी यहाँ पे अगर आपको कुछ क्वेरी आती है तो कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर से कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो इसके लिए एलिजिबल है। अब ट्वेल्थ पास तो आपके सभी दोस्तों ने किया ही होगा, तो यहाँ पे आप ये एक भला काम कर देना कि सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना, क्या पता किसके लिए ये काम लग जाए। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप हमारे इस चैनल में फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे एक नए वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।